Hello and welcome to the new educational YouTube channel Ignite Desire Education. तो मैं हूं रोहन वर्मा और इस चैनल पर हम एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस को लगातार पोस्ट करते रहते हैं। तो अगर आपको एजुकेशनल वीडियोस को लगातार देखते रहना है तो सब्सक्राइब करें हमारे नए चैनल इग्नाइट डिज़ायर एजुकेशन को। तो आज जिस वीडियो के बारे में हम बात करेंगे वो है कंप्यूटर स्कैनर। स्कैनर का स्कैनर हार्ड कॉपीज़ को कलर्ड और ब्लैक एंड वाइट दोनों फॉर्म में स्कैन कर सकता है। स्कैनर का इन्वेंशन रे कुर्जवेल के द्वारा सन 1957 में किया गया था। इसमें उन्होंने जो फर्स्ट इमेज स्कैन की थी वो एक व्यक्ति कर्श नाम के व्यक्ति की तीस तीन महीने की बच्चे की इमेज थी। ये एक प्रकार का ड्रम स्कैनर। स्कैनर का यूज़ हैंड राइटिंग्स, प्रिंटेड टेक्स्ट या इमेजेस या इसके अलावा और किसी अन्य ऑब्जेक्ट को हार्ड कॉपीज़ को सॉफ्ट कॉपीज़ यानी डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। Computer digital form digital copies को आसानी से अंडरस्टैंड कर लेता है। स्कैनर बेसिकली फोर टाइप्स के होते हैं: flat bed scanner, sheet bed scanner, hand held scanner और चौथा है ड्रम स्कैनर। जो फर्स्ट स्कैनर रे कुर्जवेल के द्वारा बनाया गया था वो एक प्रकार का ड्रम स्कैनर ही था। फ्लैट बेड स्कैनर के बारे में में फ्लैट बेड स्कैनर जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है कि ये बिल्कुल फ्लैट होता है। इसका यूज़ डॉक्यूमेंट्स और अदर ऑब्जेक्ट्स लाइक का इमेजेस और पेपर्स को स्कैन करने के लिए होता है। इसमें इमेजेस ऑटोमेटिकली आगे की तरफ बढ़ती रहती हैं। आजकल के समय में कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा जिस स्कैनर का यूज़ किया जाता है वो फ्लैट बेड स्कैनर ही होता है। Flat bed scanner basically images को ऑटोमेटिकली आगे की तरफ भेजता है। इसमें लगी हुई लाइट्स उन पर पड़ती हैं और जैसे ही लाइट उन पर पड़ती है फ़ोटो सेंसर्स इमेज को कैप्चर कर लेते हैं। इस प्रकार से फ्लैट बेड स्कैनर वर्क करता है। नेक्स्ट है sheet fed scanner. Sheet fed scanner का यूज़ पेपर्स को स्कैन करने के लिए किया जाता है अदर ऑब्जेक्ट्स की तुलना में। यह flat bed scanner, hand held scanner और डम ड्रम स्कैनर की तुलना में काफ़ी अलग होता है। जिस तरीके से इमेजेस को फ्लैट बेड स्कैनर में स्कैन किया जाता था उसी तरीके से है शीट फेड स्कैनर में भी इमेजेस को स्कैन किया जाता था। यह कुछ कुछ पोर्टेबल प्रिंटर की तरह होता है और इसका यूज़ भी उसी तरीके से किया जा सकता है। इसको हम कहीं भी ले आ ले जा सकते हैं बड़े आसानी से।
अब बात करते हैं डिफरेंस के बारे में जो फ्लैट बेड और शीट फेड स्कैनर के बीच है। फ्लैट बेड स्कैनर एक बार में केवल एक ही प्रकार के ऑब्जेक्ट को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करता है, जबकि शीट फेड स्कैनर एक बैच मतलब कई सारे डॉक्यूमेंट्स को एक साथ ही स्कैन कर सकता है। शीट फेड स्कैनर में वन बाई वन इमेज को या हार्ड कॉपीज़ को एंटर करने की ज़रूरत नहीं होती। एक बार में हम सारी हार्ड कॉपीज़ को एंटर करके उन्हें डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करवा सकते हैं। अब बात करते हैं हैंड हेल्ड स्कैनर की। नेक्स्ट है hand held scanner. Hand held scanner में कॉपी जब तक कैप्चर नहीं कर ली जाती स्कैनर के द्वारा, तब तक हमें इसे हाथ से मूव कराना पड़ता है। ये बाकी अन्य स्कैनर्स की तुलना में अधिक चीप और छोटा होता है। हैंड हेल्ड स्कैनर में एक प्रकार की लाइट्स का एरो होता है, यानी क्रम में ढेर सारी छोटी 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 लाइट्स होती है और जैसे ही कॉपी पर लाइट बलती है वैसे ही फोटो सेंसर्स के द्वारा इमेज को कैप्चर कर लिया जाता है। अब बात करते हैं फ्लैट बेड और हैंड हेल्ड स्कैनर में अंतर के बारे में। तो flat bed scanner high quality images को कैप्चर करता है, यानी जो ये प्रोवाइड करता है डिजिटल फॉर्म में जिस इमेज को, वो काफ़ी हाई क्वालिटी की रहती है और ये हैंड हेल्ड स्कैनर की तुलना में महंगा होता है, जबकि flat bed scanner flat surface पे वर्क करता है, जबकि हैंड हेल्ड स्कैनर में हमको इमेजेस या कॉपीज़ को आगे की तरफ move. Drum scanner drum scanner ही पहला स्कैनर था जो बनाया गया था। इसका यूज़ हाई क्वालिटी इमेजेस को स्कैन करने के लिए किया जाता है। इसका यूज़ किताब या मैगज़ीन छापने वाली कंपनी इसी प्रकार के स्कैनर का यूज़ करती है। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इमेजेस को आउटपुट करता है। अब बात करते हैं स्कैनर के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में। स्कैनर के थ्रू हाई क्वालिटी इमेजेस को स्कैन किया जाता है। स्कैनर डायरेक्ट ही डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है हार्ड कॉपीज़ को, यानी कि हार्ड फॉर्म से डिजिटल फॉर्म में डायरेक्ट कन्वर्ट कर देता है इमेजेस और अन्य ऑब्जेक्ट्स को। और इसका एक एडवांटेज ये भी है कि ये ग्राफिक फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करता इमेजेस को, यानी कि डायरेक्ट ही हार्ड फॉर्म से सॉफ्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। स्कैनर के डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करें तो स्कैनर काफ़ी स्पेस लेता है, मेमोरी में काफ़ी सारी जगह स्कैनर ले लेता है। इसके अलावा इमेज कुछ क्वालिटी का लॉस भी करती है स्कैनर में स्कैन किए जाने पर, यानी कि अगर कुछ पिक्सल्स का लॉस स्कैनर में स्कैनिंग के बाद हो जाता है।
ओरिजिनल इमेज की क्वालिटी पे फाइनल इमेज डिपेंड करती है, यानी कि ये सेल्फ कुछ इम्प्रूव नहीं करता इमेजेस को, उल्टा और उसकी क्वालिटी को डाउन कर देता है। So thank you for paying attention. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें हमारे नए चैनल इग्नाइट डिज़ाइन एजुकेशन को। Thank you.